हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे उसमें ये चेक करने वाले हैं कि आपके और आपके पार्टनर के बीच चल क्या रहा है, ठीक है। <laughs> बहुत से लोग, ये थोड़ा डिफरेंट टॉपिक है, लेकिन मैं आप दोनों के बीच की सिचुएशन पता करने की कोशिश करूँगी। देखते हैं कि कितनों से मिलती है, क्योंकि जनरल रीडिंग है तो थोड़ा जितने आपसे मिले मैसेजेस उतना ही लीजिएगा, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं, आप दोनों के बीच चल क्या रहा है, ठीक है। <clears throat> रीडिंग में जाने से पहले बता दूं कि बहुत ही अफोर्डेबल पे मैं, अफोर्डेबल रेट पे मैं करती हूँ पर्सनल रीडिंग्स। अगर आपको पर्सनल कोई भी सवाल पूछना है, रिलेशनशिप के बारे में आउटकम जानना है, तो मुझे कांटेक्ट कीजिए। मेरा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, व्हाट्सअप नंबर, वहाँ पे जाके व्हाट्सअप मैसेज कीजिए, वॉइस मैसेज कर सकते हैं आप, लेकिन कॉल नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें। मुझसे जो भी जानकारी चाहिए आपको वो उस व्हाट्सअप नंबर पे मिल जाएगी, आप मुझे मैसेज कीजिए, ओके। हाई लिखते ही आपको मैं जानकारी दूंगी। थोड़ा सा मैसेज अगर डिले होता है तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको पूरी पूरी जानकारी वहाँ मिलेगी, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। अगर आप इंडिया से बाहर से भी हैं तो आप बहुत ही अफोर्डेबल रेट पे आप रीडिंग करवा सकते हैं, ठीक है। मनी ट्रांजेक्शन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए देखते हैं। <clears throat> आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आपकी एनर्जी क्या है और आपके पार्टनर की एनर्जी, यानी कि दोनों के बीच चल क्या रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं। व्यूअर्स बताएं दोनों के बीच चल क्या रहा है। Five cards, storm warning, okay. चल क्या रहा है दोनों के बीच? दोनों के बीच चल क्या रहा है यूनिवर्स? दोनों के बीच चल क्या रहा है? एंजल ऑफ बैलेंस, ओके। चल क्या रहा है दोनों के बीच? ओके, ब्रोकन हार्ट, ओके। दोनों के बीच क्या चल रहा है? एक कार्ड और चाहिए हम, हमें एक कार्ड और चाहिए। यूनिवर्स बताएं एक कार्ड और। ओके, एंजल ऑफ लव, ठीक है। और यहाँ पे देखिए गार्डन एंड द गेट, ये बॉटम का कार्ड है, ठीक है। आपकी ओवरऑल एनर्जी बता रहा है आप दोनों की, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे नंबर टेन, नंबर फोर्टी एट, नंबर नाइन और नंबर फोर्टी नाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो और यहाँ पे थर्टी भी है, किसी की एज हो सकती है या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, ठीक है। आप देखिए प्रॉब्लम क्या है। मुझे लगता है कि जो मेरे व्यूअर, जो कि मेरे दर्शक हैं, देखने वाले जो हैं, उनके बारे में बता रही हूँ। सबसे पहले आपकी एनर्जी कैसी है, आप डेफिनेटली अपनी चीज़ों को बैलेंस करें, यानी कि आपकी रिलेशनशिप में आप रिलेशनशिप को तो बैलेंस करना चाहते ही हैं, बल्कि आपके जीवन में कुछ ऐसा चल रहा है जो कि बहुत उथल-पुथल कर देने वाला है, ठीक है। आपको समस्याओं का समाधान नज़र नहीं आ रहा, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, इवन ना रिलेशनशिप के बारे में बल्कि आपकी पर्सनल लाइफ कहें या फिर प्रोफेशनल लाइफ कहें, दोनों चीज़ों में से कुछ भी हो सकता है, लेकिन अनबैलेंस नज़र आ रही है मुझे। बहुत सारा तूफान खड़ा हो रहा है, कोई ऐसी प्रॉब्लम है, मनी प्रॉब्लम हो सकती है, करियर की फाइनेंस की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर घर में कोई बीमार है, अचानक कोई लॉस किसी ने फेस किया है, मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम जिसकी समस्या का समाधान आपको नहीं मिल रहा, ठीक है। और आप बैलेंस क्रिएट करने के लिए आ, बहुत प्रयत्न कर रहे हैं, ठीक है। आप चाहते हैं कि अपन एक पर्टिकुलर चीज़ यानी कि एंजल ऑफ बैलेंस का कार्ड है यहाँ पे, देखिए आप बैलेंस चाहते हैं चीज़ों में, अगर आपकी चीज़ें बैलेंस होती है तो आप किसी और ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा बिजी हो रहे हैं, आपका दिमाग काम नहीं कर रहा कि सिचुएशन को कैसे कंट्रोल करूँ, यानी कि जो समस्या है उसका समाधान किस तरह से ढूंढूँ। आप बहुत ज़्यादा पजल हैं और मुझे लगता है कि बहुत टायर्ड हो चुके हैं, ठीक है। बहुत से लोग थकान महसूस कर रहे हैं और रेस्ट की पोजीशन में है, लगता है कि अब कोई सोल्यूशन नहीं है किसी बात का, ठीक है। मुझे बहुत से लोगों का करियर इशू भी है, ठीक है। करियर इशू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है और उसमें कुछ डिजास्टर्स यानी कि बहुत ज़्यादा कुछ तूफान मचा हुआ है, यानी कि किसी को पैसे लेने हैं, किसी से दे रखे हैं, किसी को लेने हैं, या फिर यह ऐसा हो सकता है कि जीवन में ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स है, कोई बीमार है, किसी को कुछ हुआ है, देख रेख करने की जिम्मेदारी आप पे है, इस तरह की सिचुएशन भी हो सकती है। लेकिन ओवरऑल ऐसी समस्याएं जिनका समाधान आप ढूंढ नहीं पा रहे हैं और इस वजह से पजल हैं और आपको लगता है कि आने वाले कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होने वाली, यानी कि आने वाले समय की सोच रहे हैं आप, ठीक है, जिससे आपके इनके आपके जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और यहाँ पे देखिए एंजल ऑफ बैलेंस का कार्ड ये कहता है कि आप चीज़ों को बैलेंस नहीं कर पा रहे, ठीक है। अभी दे ले, देख लेते हैं आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है। ब्रोकन हार्ट और नंबर 49। देखिए आपसे ये जो पर्सन है डेफिनेटली बहुत कुछ अपने जीवन में प्यार चाहते हैं, आपसे इनको बहुत उम्मीदें हैं, ठीक है। आपके रिलेशनशिप में आप क्या करते हैं, ये नहीं क्या करते हैं, नो मैटर आपकी जो भी सिचुएशन है उसमें ये चाहते हैं कि आपसे इनको प्यार मिले और ये आपके जीवन में रहें, ठीक है। लेकिन कई बातें ऐसी है जो कि आपको इनके आपकी तरफ से ऐसी है कि इनको हार्ट ब्रेक देती है, यानी कि आपके जो भी पार्टनर हैं, जो आपके साथी हैं, उनको हार्ट ब्रेक देती है और ये चीज़ें इनको बहुत ज़्यादा हर्ट कर रही है, यानी कि आप इन पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, आप इनके कॉल मैसेज का जवाब नहीं देते हैं, आप बहुत ज़्यादा बिजी हैं। जैसे कि मैंने कहा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसको आप डिस्कस भी नहीं कर सकते, ना बता सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आपकी एनर्जी, यानी कि मेरे जो दर्शक हैं, जो मेरे व्यूअर देख रहे हैं, उनके बारे में मैं कहूँगी कि आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं आप इनको बता नहीं रहे और ये बेवजह ही बातों को बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करके हार्ट ब्रोकन है, ठीक है। ये चाहते हैं कुछ ना कुछ कि है ना, या तो आपको स्पेस दिया जाए, ठीक है। ये चाहते हैं कि आपको स्पेस दे के भी अगर इनका हार्ट ब्रेक अगर ख़त्म होता है, ये ब्रेक जो आप दोनों में चल रहा है अगर ख़त्म होता है तो ठीक है, अदरवाइज़ ये चाहते जीवन में अपनी खुद की इमोशंस को फुलफ़िल करना चाहते हैं, अपनी डिज़ायर्स को फुलफ़िल करना चाहते हैं, प्यार चाहते हैं अपने जीवन में, ठीक है? एंजल ऑफ लव का मतलब ये होता है कि किसी से ऐसा इमोशनल अटैचमेंट फील करते हैं ये जो आपके पार्टनर है जिससे, जिसको छुड़ाया नहीं जा सकता, ठीक है? आपसे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट फील करते हैं और ये चाहते हैं कि किसी भी तरह से ये ब्रेक जो है आप दोनों में आया हुआ है ये ख़त्म हो जाए। किसी ने आपने अगर हार्ट ब्रेक दिया है तो आप इनको समझाएं कि क्या सिचुएशन है, ठीक है, इस तरह से। और आप मुझे लगता है कि समझा नहीं रहे, बातें सुलझ जाएगी उसके बाद आप अप्रोच करेंगे तो देर हो चुकी है। इस तरह की कंडीशन मुझे यहाँ पे लग रही है। ओवरऑल देखिए दोनों की क्या एनर्जी है। दोनों देखिए विक्ट्री चाहते हैं, लेकिन दोनों को पता है कि एक दूसरे के साथ खुशी मिलती है, पता है कि गेट खोल के जाएंगे तो बहुत सारी अबंडेंस है, पता है कि आप एक दूसरे के साथ चलेंगे आगे तक तो बहुत ज़्यादा खुशियाँ आपको मिलेगी। दोनों के पास चाबी भी है गेट खोलने की, लेकिन कोई भी गेट खोल के जाना नहीं चाहता। गार्डन इन द गेट का मतलब यही है कि कुछ आपको कुछ हेजिटेशन है, कुछ परेशानियाँ हैं जो कि परेशानी कर रही है और इस गेट को खोलने में बहुत तकलीफ़ हो रही है आपको, ठीक है। यानी कि चाहते तो बहुत कुछ करना है लेकिन कर नहीं पा रहे, ठीक है। आपकी डिज़ायर्स पूरी करना चाहते हैं, आप इमोशनली फुलफिल होना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जिस काम को आप करने के लिए जा रहे हैं उसके लिए बहुत पहले समस्याओं का समाधान आपको चाहिए। यानी कि पहले गार्डन से पहले गार्डन की तरफ जाने के लिए गेट खोल के जाने से पहले आपको बहुत सारी समस्याओं का समाधान ढूंढना है, ठीक है। इसलिए गेट खोल नहीं रहे और बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं और ओवर थिंकिंग। इनको पता है कि आपके साथ इनकी हैप्पीनेस है, लेकिन इस हैप्पीनेस को पाने के लिए अभी थोड़ा टाइम है। ऐसी मुझे दोनों की एनर्जी लग रही है। दोनों ही इस तरह से सोच रहे हैं कि किस तरह से इन खुशियों को पाया जाए। चलिए टैरो से देख लेते हैं। आप देखिए जनरल रीडिंग है, आपसे जितना मैसेज मिले उतना ही लीजिएगा, ओके? जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ। चलिए देखते हैं कि क्या सिचुएशन है। व्यूअर्स बताएं, मेरे जो पार्टनर हैं, इनके मेरे पार्टनर नहीं, <laughs> मेरे व्यूअर के पार्टनर जो है, मेरे दर्शक जो हैं, उनके जो साथी हैं, वो इस वक्त इनके लिए क्या सोच रहे हैं। चलिए पहले देखते हैं कि वो इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं। मेरे व्यूअर के पार्टनर इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं। व्यूअर्स कार्ड दीजिए, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं। ओके, मेरे पास कार्ड तो आए हैं बट कितने हैं? Three of pentacles, nine of pentacles, the emperor और एक चीज़ और, एक कार्ड और लूँगी मैं, फिर हम रीडिंग को बताते हैं, एक्सप्लेन करती हूँ मैं फिर। Only one card universe, only one. Relationship के बारे में क्या सोच रहे हैं? ओके, यहाँ पे देखिए, ओके यहाँ पे टू कार्ड्स आए हैं तो मुझे लेने पड़ेंगे, ठीक है। तो वेट, यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स है और देखिए अगेन यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स। अगर आप सोच रहे हैं कि आप ही का दिल टूटा है, आपके पार्टनर का हार्ट ब्रेक है, ठीक है, इस इस वक्त वो बहुत ज़्यादा किसी दुख में है। देखिए यहाँ पे थ्री नंबर, फोर नंबर, नाइन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। आपके जो भी पार्टनर है चीज़ों को कंट्रोल, जैसे कि मैंने अभी बोला कि इनके जीवन में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो कि अनकंट्रोलेबल है, ठीक है, वो कंट्रोल नहीं हो सकते। यानी कि कुछ चीज़ें ऐसी, कोई बीमार है तो उसकी बीमारी से ये तंग हो रहे हैं, लेकिन उस बीमारी का कोई सॉल्यूशन, मतलब बीमारी जाते से जाएगी, इसका कोई समाधान नहीं है, ठीक है, इंस्टेंट नहीं जा सकती। तो ये चीज़ें इस तरह से मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ, हो सकता है कोई और भी प्रॉब्लम हो, ठीक है। तो ये चीज़ों को कंट्रोल करना चाहते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि वक्त के साथ चेंज होगी, तो ये कुछ नहीं कर सकते उस वक्त, है ना। तो यहाँ पे इनकी currentenergy आपके रिलेशनशिप को लेके क्या है, ये थ्री ऑफ पेंटिकल्स आपके साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, आपके साथ एज ए फ्रेंड दोबारा चलना चाहते हैं, चाहे जो भी हैं, बहुत रिस्पॉन्सिबल पर्सन लग रहे हैं, काफ़ी मैच्योर भी आपके जो साथी हैं वो लग रहे हैं, लेकिन है ना इनके हो सकता है कि बच्चे भी हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग, कई लोग मैरिड हैं यहाँ पे, ठीक है, कई लोग अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो भी है ये चीज़ों को कंट्रोल करना चाहते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना चाहते हैं, रिलेशनशिप में जो इनको करना है वो करना चाहते हैं। देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स ये पूरा अपना फोकस अपने पेंटिकल्स यानी कि अपनी ग्रोथ के ऊपर, अपने अबंडेंस के लिए, अपने फाइनेंस करियर को ग्रो करने में लगा रहे हैं। और डेफिनेटली देखिए यहाँ पे हार्ट ब्रोक तो ये भी हैं, किसी बात से ये भी हर्ट हुए हैं। आप समझ रहे हैं कि आप, आपके जीवन में कुछ उथल पुथल है, तो इनके जीवन में भी काफ़ी कुछ ऐसा है जो कि बता नहीं रहे, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेक से गुजर रहे हैं, या फिर कोई है जो कि थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है, ठीक है, आपके इनकी तरफ से थर्ड पार्टी सिचुएशन इनकी तरफ से मुझे यहाँ पे लग रहा है, जिस किसी ने इनको धोखा दिया है, फिर चीट किया है, इस वजह से बहुत ज़्यादा नाखुश हैं और चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको भी नहीं बता रहे कि इनका कितना दिल दुखा है किसी बात से, ठीक है। ये अपने इमोशंस को कंट्रोल करके चल रहे हैं, यानी कि किसी को बता भी नहीं रहे कि अंदर से बहुत ज़्यादा हर्ट है। और डेफिनेटली ये आपके रिलेशनशिप में क्या सोच रहे हैं, नाइट ऑफ वॉन्ड्स बन के सोच रहे हैं, यानी कि थर्ड पार्टी को गेट आउट कर। अब ये थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है, ठीक है, बहुत सारी बातें होती है, अब मैं किसी का लेवल नहीं बताऊंगी कि थर्ड पार्टी कौन है, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग सोचिए कि आपके रिलेशनशिप में क्या थर्ड पार्टी हो सकती है, करियर भी हो सकता है इनका, ठीक है, कोई थर्ड पर्सन भी हो सकता है, कोई वाइफ भी हो सकती है, अलग अलग सिचुएशन अलग अलग सब लोगों के लिए होगी। तो थर्ड पार्टी का ही एंड कर देना चाहती है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स अपने प्यार के लिए, अपने प्यार के लिए, अपने इमोशंस को क्लियर करने के लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स बनना चाहते हैं, हिम्मत ताकत लेके आपके पास आपसे एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। ये इनके रिलेशनशिप में इनकी एनर्जी है, ठीक है। ये क्या सोच रहे हैं अभी रिलेशनशिप के बारे में वो मैंने बताया। कोई एरीज हो सकता है, फायर साइन और एयर साइन मुझे यहाँ पे लगा, टॉरस विर्गो कैप्रिकॉन भी है, ठीक है। चलिए देखते हैं इनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, करंटली क्या सोच रहे हैं। Ten of pentacles, okay. Currently क्या सोच रहे हैं यूनिवर्स बताएं, करंटली क्या सोच रहे हैं। ओके, थ्री कार्ड्स। बॉटम में देखिए किंग ऑफ कप्स, बिल्कुल ये प्यार के बारे में सोच रहे हैं।
सेवन ऑफ़ वॉन्ड्स और सेवन ऑफ़, देखिए सेवन सेवन की एनर्जी है, ठीक है, किसी का बर्थ सेवन हो सकता है, ठीक है, सेवन सेवन दिखता होगा आपको, ठीक है। यहाँ पे नंबर टेन है, यानी कि Taurus Virgo Capricorn, ten of pentacles, seven of wands और सेवन ऑफ़ सॉर्ड्स है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बीच में, यहाँ पे बॉटम में देखिए इनकी मेन एनर्जी करंट फीलिंग्स आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं लेकिन छुपा रहे हैं, ठीक है। किंग ऑफ़ कप्स एक्सप्रेसिव नहीं होता बिल्कुल, बहुत ज़्यादा मैच्योर होता है, अपनी फीलिंग्स को जेन्युइन, बिल्कुल इनकी फीलिंग्स जो है जेन्युइन है, आपके लिए ट्रू लव है, यहाँ पे आपसे मिलना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इनकी currentenergy क्या है, डेफिनेटली ये अपनी लाइफ को सेटल करना चाहते हैं, ना सिर्फ अपनी पर्सनल लाइफ को बल्कि करियर भी उसमें शामिल है। ये कहीं ना कहीं अपने करियर के हिसाब से या फिर अपने अपना कुछ करना चाहते हैं खुद का, जिससे ये इंडिपेंडेंट हो जाए, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकता है आपके पार्टनर, और एक हार्ट ब्रेक से दूर होके एक नया कनेक्शन यानी कि अपनी हैप्पी लाइफ बनाना चाहते हैं। अब सिचुएशन अलग अलग होगी, कुछ लोगों के लिए आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड हैं, कुछ लोगों के लिए आप हस्बैंड के लिए देख रहे हैं या फिर वाइफ के लिए देख रहे हैं, लेकिन नो मैटर आपकी जो भी सिचुएशन है उसमें करंट फीलिंग इनकी यही कह रही कि अपनी लाइफ को सेटल करना चाहते हैं, स्टेबल करना चाहते हैं, मतलब अनबैलेंस जो चीज़ें हैं उनको बैलेंस करना चाहते हैं। ये गिव अप नहीं करेंगे। सिचुएशन ये है कि जिन जिनको ये अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं उनके उस पर गिव अप नहीं करेंगे। इनको प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही है अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई है, जैसे कि थंडर स्ट्रॉम का कार्ड था। आ, तो यहाँ पे जो भी सिचुएशन है उसमें गिव अप नहीं करेंगे, आपको भी सपोर्ट करेंगे और अपने आप को भी देखेंगे। लेकिन बात यह है कि अपनी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं, यानी कि जो प्यार है एज ए फ्रेंड बन के आपकी मदद करेंगे, लेकिन जो प्यार है उसको छुपाएँगे, ठीक है। ये नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यानी कि फ्लर्ट एनर्जी में है, आपकी हर तरह से सहायता करेंगे, आपको इमोशनली भी बहुत कुछ बोलेंगे, लेकिन जो एक वादा, पक्का वादा जो होता है वो अभी नहीं, ठीक है, अभी नहीं, उसमें देर है, इस तरह से एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि इनके अब आगे आपके रिलेशनशिप में क्या होने वाला है, चलिए देखते हैं। यूनिवर्स बताएँ मेरे जो व्यूअर के पार्टनर हैं वो रिलेशनशिप में अब आगे क्या करने वाले हैं। ओके, कार्ड मुझे मिल गए हैं और ये भी मैं रख लूँगी, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या कार्ड्स हैं अब आगे क्या, बहुत सारे कार्ड्स हैं, देखिए देखिए हमारे पास टू कार्ड तो यही हैं, ठीक है, ये हम ले लेंगे। Two of swords, four of cups, devil, nine of wands, nine of swords, eight of pentacles, ace of swords, king of pentacles और सॉरी किंग ऑफ सॉर्ड्स और नाइन ऑफ कप्स। ओके, और बटन में देखिए विक्ट्री का कार्ड, ठीक है। अभी देखिए आगे क्या होने वाला है आपके रिलेशनशिप में। देखिए मुझे यहाँ पे लग रहा है, देखिए ये कहीं ना कहीं कोई ऐसी पास्ट की एनर्जी है जिससे बहुत ज़्यादा बंधे हुए हैं। मुझे लगता है कि अगेन जैसे एम्परर का कार्ड आया था, या तो ऑलरेडी मैरिड हैं ये, ठीक है, या फिर किसी से इनका डिवोर्स चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा परेशान मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो ये बहुत आपके लिए भी बहुत ज़्यादा किसी के ऑफर को स्वीकार नहीं करें, क्योंकि ये इनको लगता है कि पहले इनकी समस्या है, जैसे कि जैसे इनकी जो एनर्जी आई है वो एम्परर की आई है और उसके बाद नाइट ऑफ वॉन्ड्स की आई, यानी कि आपके प्रति है तो सही इनके मन में, लेकिन पहले समस्याओं से समाधान करने के लिए इनको एम्परर या फिर किंग ऑफ सॉर्ड्स यानी प्रैक्टिकली सोच के साथ चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं इनकी एनर्जी देख पा रही हूँ कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है, जो बातें इनको देखनी चाहिए उसको देख देखे बिना ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में रख रहे हैं, ये चीज़ों को अनदेखा कर रहे हैं, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी। ये किसी के भी यानी कि आप इनको ऑफर देते हैं तो वो भी स्वीकार नहीं करें, क्योंकि इनके माइंड में अभी जगलिंग चल रही है, अनबैलेंस है चीज़ें और ये कन्फ्यूजन में है, ठीक है। ओवरऑल देखा जाए तो ये किसी टॉक्सिक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पे ये पीछा छुड़ाना चाहते हैं। नाइन ऑफ वॉन्ड्स यही कहता है कि इनको रातों में नींद नहीं आती। अब ये टॉक्सिक कुछ भी हो सकता है, इनका करियर भी हो सकता है, कई लोगों का फैमिली बिजनेस होता है, फैमिली जुड़ी होती है और बहुत ज़्यादा परेशानी इसलिए होती है क्योंकि वहाँ पे एक एक के ऊपर भार होता है कि आप संभालें, और करते सब हैं और एक देखता है, ठीक है। रेस्पॉन्सिबल एक होता है जिसके जिसके बल पे सारा काम चलता है। तो ऐसे में मुझे यहाँ पे ऐसी सिचुएशन भी हो सकती है, मैं ये बता रही हूँ, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन स्ट्रांगली मुझे लग रही है, अगर थर्ड पार्टी है तो उससे बहुत परेशान है, ठीक है। इनको रातों को नींद नहीं आती, कई बार सिर दर्द भी होता है, क्योंकि ये पास्ट में गलत डिसीजन ले चुके हैं, ठीक है। आपको नहीं चुन के किसी और को चुना है, आपको छोड़ के किसी वर्क को चुना है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकती है, तो आप अपने अकॉर्डिंग देखिएगा कि मैं किसके लिए बोल रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये पेंटिकल्स यानी कि अपने करियर की साइड से बहुत ज़्यादा वर्क करते हुए नजर आए, हार्ड वर्क, जैसे कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा बिजी हैं, अपनी लाइफ को सुधारना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले अपने लाइफ में सारा कुछ बैलेंस करना चाहते हैं। एस ऑफ सॉर्ड्स यही क्लियर कट आपसे नई शुरुआत करेंगे, लेकिन क्लियर कट कह के, यानी कि जो समस्याएं उसको बिल्कुल क्लियर कट कहना चाहते हैं आपसे। अब आगे क्या होने वाला है, मुझे यही लगता है कि ये कुछ ना कुछ आपसे प्रैक्टिकली सोच के साथ बोलेंगे, जो कि हो सकता है कि आपको बुरा भी लगे। ये एस ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, न्यू बिगनिंग तो होगी, लेकिन बिल्कुल कुछ ऐसे क्लियर कट जवाब या सवाल जवाब होंगे जो कि आपको दोनों को थोड़ा सा क्या कहते हैं उसको, थोड़ा सा सोचने पे मजबूर करेंगे। किंग ऑफ सॉर्ड्स यानी कि प्रैक्टिकल इंसान, बहुत कुछ सोच चुका है, बहुत कुछ झेल चुका है, ऐसी एनर्जी आपके पार्टनर की अब यानी कि इन दिनों में आई है, तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली सोचेंगे, अपने दिमाग से क्या करना है, दिमाग से इनको क्या मिलना चाहिए, क्या करना चाहिए इनको, वो सोचेंगे। ओवरऑल देखिए तो ये बहुत कुछ प्रैक्टिकल इंसान होता है और ये क्लियर कट बातों को अगर कट करना है किसी को तो कट कर देगा और किसी को अपनी लाइफ में लाना है तो ला देगा, ठीक है। इस तरह का इंसान होता है, मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड, ठीक है, क्योंकि इसने बहुत कुछ जीवन में रिलेशनशिप के बारे में सीख लिया होता है, पहले से देख लिया होता है, अब ये आगे चलेगा तो बहुत सोच समझ के चलेगा। तो ऐसा इंसान ये आपके पार्टनर की एनर्जी आई है। तो यहाँ पे कोई कैप्रिकॉन हो सकता है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है, और Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, सारे ही साइन आ गए हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने बता लिया, ठीक है। एरीज और कैप्रिकॉन की एनर्जी आई है, ओके। तो आपके पार्टनर किंग ऑफ सॉर्ड्स बने हुए हैं, यानी कि क्लियर कट कुछ कहने के लिए रेडी हैं, आपसे शुरुआत करेंगे, लेकिन जो जो इनको कहना है बिल्कुल क्लियर कट आपसे जवाब, सवाल या जवाब करेंगे। तो ऐसे में ये अपनी विश फुलफिलमेंट तो मानते हैं आपको, लेकिन जैसे कि मैंने बताया किंग ऑफ कप्स एक्सप्रेसिव नहीं होता, लेकिन बिल्कुल भी नहीं एक्सप्रेस करेंगे कि इनके मन में आपके लिए क्या है। ये बहुत आगे तक सोच रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इनको पहले अपनी समस्याओं का समाधान चाहिए, उसके बाद ही आगे करें। तो ये थी आपकी रीडिंग। आगे क्या होने वाला है मैंने बता दिया। आप इनकी विश फुलफिलमेंट है और ये बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकली चलेंगे। चीज़ों को कैसे सुधारना है, इनके जीवन में क्या बदलाव चाहिए, बैलेंस क्या चाहिए, वो चीज़ें सारी इनके दिमाग में है और वो उसको सुधार के आपके पास अप्रोच करेंगे। तो ये थी आपकी रीडिंग। चलिए जाने से पहले मैं कुछ मैसेजेस ले लेती हूँ, ठीक है? ओके, आज मैं कौन से लूँ? वेट, चलिए वाले मैसेज लेते हैं। वेट, ओके, ये हैं हमारे। चलिए आपके पार्टनर के कुछ इम्पॉर्टेंट साइंस देख लेते हैं, कैसे हैं वो आपके पार्टनर। ओके, मेरे पास आ चुके हैं बहुत सारे, ठीक है, ये ले लेते हैं हम। ये भगवान ने खुद गिराए हैं, आपके जो पार्टनर है उनकी पर्सनैलिटी को इंडिकेशन देंगे कि किस तरह के हैं, ठीक है। फेयर लॉन्ग प्रिटी, तो कोई लड़की है तो बिल्कुल फेयर लॉन्ग प्रिटी हो सकती है। Taurus Virgo Capricorn earth sign हमारे पास ऑलरेडी आया था, ठीक है। कैप्रिकॉन हमारे पास है। वीट कलर, तो ये जो ज़्यादा फेयर नहीं है लेकिन वीट कलर बहुत अच्छा है इनका, ठीक है। वीट कलर के इंसान बहुत अच्छे होते हैं। ही एच मतलब कैंसर, कैंसर साइन के हो सकते हैं आपके पार्टनर, ठीक है। Like to watching movies, okay, movie watch करना अच्छा लगता है इनको। जिम एक्सरसाइज करते होंगे, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट से होंगे आपके पार्टनर, ठीक है। और देखते हैं फूड लवर, तो काफ़ी लोग हैं ना यहाँ पे खाना डिफरेंट टाइप का खाना पसंद करते हैं, इनको अलग अलग वैरायटी पसंद होगी और फूड मतलब जहाँ कहीं भी अच्छा खाना मिलता है उस उस जगह का ही आता पता ज़रूर रखते होंगे। <laughs> तो ये थी आ, इनके कुछ एट्रीब्यूट्स। चलिए देखते हैं कि आपको इस रिलेशनशिप से क्या मिल सकता है। वन टू थ्री, क्या चीज़ हो सकती है? देखिए सबसे पहले गुड रिजल्ट्स, आपको इस कनेक्शन में गुड रिजल्ट्स मिलने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली चल रहे हैं, ठीक है। गुड रिजल्ट्स मिल सक सकते हैं आपको, न्यू जॉब मिल सकती है किसी को, ठीक है, और फैमिली, ओके, अच्छी खासी फैमिली आपकी होगी, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो आज मैं मैसेजेस नहीं पढ़ूंगी गाइस, बहुत जल्द आपके लिए नए मैसेज क्रिएट करूँगी, ठीक है। तो ये थी आपकी बहुत अच्छी सी रीडिंग, आपको पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, आपसे रेजोनेट की तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है तो वहाँ से बटन ज़रूर दबाइएगा, ठीक है। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपकी मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ऐसी वीडियोस मैं हर बार और रोज़ बनाती हूँ, मेरी दो रीडिंग्स यूट्यूब पे आती है और इसके अलावा मंथली रीडिंग मैं अपलोड कर रही हूँ, वो भी चेक कर लीजिएगा, ओके। तो ये थी कुछ जानकारी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ऐसी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। Thank you so much for watching my video. I will see you in my next reading. Bye bye guys.